अभिवादन स्वीकार कीजिए brajesh mishra का और आप देखना शुरू कर चुके हैं the debate. आज हम बात करेंगे कि 16 अगस्त से UTTAR PRADESH में स्कूल खुलने जा रहे हैं। कोरोना की तीसरी संभावित लहर के बीच इस तरह से स्कूलों का खोलना क्या बच्चों के जीवन को खतरे में डालना है? सरकार का ये फैसला क्या बहुत जल्दबाजी भरा कदम है? हम इन विषयों पर बहुत ही महत्वपूर्ण और तथ्यात्मक चर्चा आज करने वाले हैं। बहनों भाइयों, कोरोना की तीसरी लहर से दुनिया के तमाम देश पस्त पड़े हैं। हो सकता है कि बहुत से लोगों को यह बात पता ना हो कि देश दुनिया में क्या चल रहा है। मैं हमेशा की तरह आपको इस बार फिर अलर्ट करना चाहता हूं कि दुनिया के दूसरे हिस्सों में इस वक्त कोरोना की तीसरी लहर बहुत भयानक आई हुई है। दुनिया के सबसे शक्तिशाली, सबसे रिसोर्सफुल कंट्री अमेरिका में हालात बिगड़ते जा रहे हैं। वहां 60% पॉपुलेशन को वैक्सीनेशन की हुआ हो चुका है और फाइजर की दो दो डोज लग चुकी है, तीसरी डोज भी दी जा रही है। उसके बावजूद 1 लाख केसेस अमेरिका के भीतर कल सामने आए हैं, नए केसेस, और उनमें से 56,000 को अस्पताल भर्ती कराना पड़ा। फरवरी से अब तक का, आज तक का सारा रिकॉर्ड अमेरिका में टूट गया। 56,000 लोग एक दिन के भीतर अमेरिका में कोरोना वायरस से प्रभावित लोग अस्पताल भर्ती कराए गए हैं। इनमें उनको वो भी शामिल हैं जिनको फाइजर की डबल डोज भी लगी हुई है। जिन्हें यह लगता है कि कोरोना चला गया, वो भारी भूल कर रहे हैं। हमें नहीं भूलना चाहिए कि अप्रैल और मई के महीने में हमने किस तरह से अपने लोगों को गंवाया है, खोया है। एशिया में आप देखिए तो इंडोनेशिया की इतनी बुरी हालत है कि प्रतिदिन वहां मरने वालों की संख्या 2000, 1500, 1800, 1600 लोगों की मौत प्रतिदिन हो रही है। नए केसेस आसमान छू रहे हैं। जिस टोक्यो जापान में 10 केसेस मिलने पर लॉकडाउन हो जाता था, वहां 5000 केसेस नए रोजाना मिल रहे हैं। कोलंबिया में लाशें बिछ रही हैं। मैक्सिको, पोलैंड, फ्रांस, किस किस कंट्री का आपको गिनाऊं। इंग्लैंड में आज भी स्थिति खराब है, 30,000 से ज्यादा केसेस प्रतिदिन निकल रहे हैं। दुनिया के दूसरे हिस्सों में कोरोना का कहर अभी जारी है। भारत में ऐसा कोई दिन नहीं जाता जब 500 से ज्यादा लोगों की मौत कोरोना वायरस के चलते ना हो रही हो। मौत अकेले, वो भी तब जब टेस्टिंग की हालत आपको पता है कि UTTAR PRADESH और दूसरे राज्यों में टेस्टिंग किस प्रकार से बाधित है, रुकी हुई है। कोरोना को लेकर हम कितने अगंभीर हैं यह भी हमारी आदतों के चलते आप देख सकते हैं। ऐसे माहौल में जब केरल के भीतर स्थितियां बिगड़ गई हो, नए केसेस लगातार बढ़ रहे हो, महाराष्ट्र में नए केसेस बढ़ रहे हो, उस वक्त स्कूल कॉलेज खोलने का फैसला बहनों भाइयों क्या उचित है? ये वो बच्चे हैं जिनको कोई वैक्सीन नहीं लगी है, ये वो बच्चे हैं जिनके पास कोई ऐसी प्रतिरोधक क्षमता इनको नहीं प्रदान की गई है। बच्चों की कोई वैक्सीन अभी नहीं लगी है। 18 साल से कम के बच्चों के लोगों को किसी भी प्रकार का वैक्सीनेशन भारत में नहीं है। ऐसे हालात में क्या हम और आप अपने बच्चों को स्कूल भेजना चाहेंगे? अप्रैल और मई का वो दृश्य याद करिए जब सड़कों पर लोग बिना ऑक्सीजन के तड़प के मर रहे थे। एक एक घर में छह छह सात सात लाशें गिरी थीं, लोग सड़कों पर मर रहे थे, अस्पताल के बाहर मौतें हो रही थी, तड़प रहे थे लोग। सीएमओ के दफ्तर के बाहर एक लेटर पाने के लिए गाड़ी पर बैठे बैठे लोग मर गए। क्या भूल गए वो बात? अब क्या बच्चों के साथ अगर ऐसा कुछ हुआ तो इसके लिए कौन जिम्मेदार होगा? मैं बड़ा चिंतित हूं इस विषय को लेकर, और चिंता हम सबको करनी चाहिए। इसके कई पहलू हैं। कुछ लोग कहते हैं कि नहीं, बच्चों का भविष्य बर्बाद हो रहा है, तो क्या जान से ज्यादा कीमती उनका भविष्य है? क्या ऑनलाइन एजुकेशन के जरिए हम उन्हें पढ़ा नहीं सकते? क्या हम दूसरे माध्यमों का चयन नहीं कर सकते हैं? क्या जान से बड़ी कोई चीज है? कुछ लोग कहते हैं कि स्कूल कॉलेज टीचर की सैलरी कैसे जाएगी? अरे तो क्या किसी की लाश पर खड़े होकर आपको सैलरी चाहिए? क्या किसी की लाशों के ढेर पर खड़े होकर आप स्कूल चलाना चाहते हैं? क्यों ऐसे फैसले लिए जा रहे हैं? मुझे हैरानी है कि ये फैसले कौन ले रहा है और क्या हक है UTTAR PRADEsh की सरकार को इस तरह का फैसला लेने का। इस तरह के फैसले महामारी विशेषज्ञ, डॉक्टर्स और वैज्ञानिकों की सलाह से लिए जाने चाहिए कि कब वह उचित वक्त होगा जब हम स्कूल कॉलेज ओपन करें। बिना वैज्ञानिक सलाह के, बिना डॉक्टरों की सलाह के, बिना विशेषज्ञों की सलाह के इस तरह के फैसले बहनों भाइयों देश के लिए ठीक नहीं है, हमारे आपके बच्चों के लिए उचित नहीं है। कल्पना करिए कि अगर इनको वायरस अटैक आया तो अकेले तो ये बच्चे बेचारे संभाल नहीं पाएंगे, आपको भी इनके साथ अस्पताल में रहना पड़ेगा। ईश्वर न करे ऐसा हो। कहां से लाएंगे आप ऑक्सीजन? मांगेंगे ऑक्सीजन, दर्ज होगा मुकदमा। कैसे बचाओगे अपने बच्चों को? वो कौन से ऐसे निष्ठुर माता पिता हैं जो अपने बच्चों की इस स्थिति में स्कूल कॉलेज भेजना चाहेंगे? मुझे समझ में नहीं आता कि ऐसे फैसले लेने के पीछे के तर्क क्या है, तथ्य क्या है, वैज्ञानिकता कितनी है। कोई साइंटिफिक रीजन होना चाहिए।
बिना वैज्ञानिक सलाह के, बिना विशेषज्ञों की सलाह के ऐसे फैसले नहीं किए जाते हैं। दुनिया के किसी मुल्क में नहीं किए जाते हैं। मैं पिछले डेढ़ पौने दो सालों से दुनिया के हर देशों के कोरोना के मामले के अध्ययन की रिपोर्ट आपके समक्ष प्रस्तुत कर चुका हूं। बार बार यह कहना चाहता हूं, बार बार यह ताकीद कराना चाहता हूं, ऐसे फैसले मत करिए कि जिससे समाज खतरे में पड़े, जिससे हमारे प्यारे बच्चों का जीवन खतरे में पड़े। या बोध बच्चे तो अपनी तकलीफ बयां भी नहीं कर पाएंगे। हमने आपने तो झेल लिया, न जाने कितने असंख्य मौतें हुई UTTAR PRADESH के भीतर, हमने अपनों को गंवाया है। इस प्रदेश के भीतर शायद ही ऐसा कोई हो जिसके अपनों की मौत न हुई है, जिसके जानने वालों की मृत्यु न हुई हो। इस स्थिति में स्कूल कॉलेज खोल देना क्या यह उचित फैसला है? क्या यह वैज्ञानिक फैसला है? क्या यह विशेषज्ञों और सलाहकारों द्वारा लिया गया फैसला है? हमें जो प्रेस नोट के जरिए सरकार ने बताया वो ये कहा है कि टीम नाइन ने इसका फैसला लिया है। टीम नाइन में कोई विशेषज्ञ नहीं है, कोई वैज्ञानिक सलाहकार नहीं है, कोई स्पेशलिस्ट डॉक्टर भी नहीं है और कोई इस बात की गारंटी भी लेने को तैयार नहीं है। मैं तो कहता हूं कि कोई वैज्ञानिक सलाहकार UTTAR PRADESH सरकार प्रस्तुत करे और वो बताएं कि नहीं अब सब सेफ है, और वो जिम्मेदारी लेते हैं कि ऐसा वायरस का संक्रमण बच्चों को नहीं होगा, लेकिन ऐसा कोई तथ्य नहीं है। तो ऐसी परिस्थिति में क्या हम आप अपने बच्चों को स्कूल कॉलेज भेजना चाहेंगे? अधिकांश लोग डरे हुए हैं, उनके मन में इस बात की शंका है कि अगर ये वायरस का संक्रमण बढ़ा तो स्थितियां और बिगड़ सकती हैं। जब आपने ऑनलाइन एजुकेशन का एक पैटर्न खोज रखा है तो जब तक देश दुनिया में स्थिति सामान्य नहीं हो जाती है, ये असाधारण परिस्थितियां जो हमारे समक्ष विद्यमान है ये ठीक नहीं हो जाती हैं, तब तक हमें इस प्रकार के ऊल जलूल के फैसले नहीं लेने चाहिए जिससे हमारे देश के नागरिक संकट में आए, जिससे हमारे आपके बच्चे संकट में आए। बच्चों पर तो रहम होना चाहिए। इस प्रकार के निर्णय किसी के जीवन को संकट में डाल सकते हैं। इसीलिए मैं कहता हूं कि सरकारों के फैसले से हमारे आपके जीवन किस प्रकार से प्रभावित होते हैं, ये सब चीजें प्रमाण हैं। आप बताइए, आप में से कितने लोग हैं जो देश दुनिया में वायरस के इस भयानक संक्रमण के बीच 16 अगस्त से अपने बच्चों को स्कूल भेजना चाहेंगे? और मैं उन स्कूल मैनेजमेंट के प्रशासन प्रबंधकों से भी कहूंगा कि आप क्या ऐसा जोखिम लेना चाहेंगे? और अगर संक्रमण फैला स्कूल के भीतर, बच्चों में संक्रमण फैला, जिम्मेदारी कौन लेगा? मैं सभी अभिभावक बंधुओं से कहूंगा, सभी माता-पिता से कहूंगा कि अगर उनके वो अपने बच्चों को जबरदस्ती कोई भेज रहा है या स्कूल बुला रहा है तो एक अंडरटेकिंग लीजिए, लिखवा के लीजिए कि कुछ होगा बच्चों के आपके तो उसके लिए स्कूल प्रशासन प्रबंधन जिम्मेदार होगा, तभी आप अपने बच्चों को भेजना, जो बहुत आतुर हैं अपने बच्चों को भेजने के लिए।
वो कौन से माता पिता हैं? तमाम लोग ऐसे सोशल मीडिया पे लिख गए स्कूल खुल जाना चाहिए, हम लोग घर पे पक गए हैं, हम परेशान हो गए हैं बच्चों से। अरे अपने बच्चों से परेशान हो गए हो, इन्हें कुछ हो गया तो जीवन भर का जख्म भर नहीं पाएगा। जीवन भर खुद को कोसोगे और इसी पीड़ा में रहोगे कि आपकी एक चूक ने आपके बच्चे के जीवन को संकट में डाल दिया। जो बच्चे आज आपको परेशान करते हुए लग रहे हैं, कल को वो आपके पास ईश्वर न करे कि ना हो तो शायद आपके आपके जीवन का वो सबसे बड़ा गम होगा। ऐसे फैसले क्यों किए जा रहे हैं? मेरी समझ से बाहर है। और मैं फिर इस बात को दोहराता हूं कि बिना महामारी विशेषज्ञ, बिना डॉक्टरों के और बिना वैज्ञानिक सलाहकारों के की राय के इस प्रकार के फैसले लेने से सरकारों को बचना चाहिए। ये जल्दबाजी में उठाया गया कदम है। आप कुछ बयान सुने।
स्वास्थ्य विभाग अपना गाइडलाइन के जब देती है तो उसी गाइडलाइन पर सभी विभाग अपना जो जो भी तैयारी करना होता है करती है। तो शिक्षा विभाग में कल माननीय मंत्री के साथ, माननीय मुख्यमंत्री के साथ में उप मुख्यमंत्री दिनेश शर्मा जी भी थे और उन लोग से आपस में बात करने के बाद ये तय हुआ था कि 16 अगस्त से माध्यमिक शिक्षा के 50 परसेंट के स्ट्रेंथ के साथ प्रारंभ होंगे और उच्च शिक्षा भी अपना उसी हिसाब से अपना प्रारंभ करेंगे।
एक तो कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर का पूरी तरह से पालन होना चाहिए और उसके साथ ये भी सुनिश्चित होना चाहिए कि बच्चों के स्कूल के शिक्षक, वहां का पूरा स्टाफ और बच्चों के परिवार के सभी सदस्यों का टीकाकरण सुनिश्चित किया जाए। एक महीना रुक के जब बच्चों का वैक्सीनेशन प्रारंभ हो जाए और उसके बाद जैसे जैसे बच्चे वैक्सीनेट होते जाएं और उनको स्कूल खोल दिए जाएं तो वो ज़्यादा बेहतर रहेगा।
UTTAR PRADESH के कई जनपदों से इस तरह की खबरें आ रही हों कि वैक्सीन की कमी हो, वैक्सीनेशन स्लो है, तो पहले यह सुनिश्चित किया जाए, सरकार यह सुनिश्चित करे, जो पीएम केयर फंड में पैसे गए हैं, जो लोगों ने मुख्यमंत्री को डोनेट किया है, मुख्यमंत्री कोष में, तो पहले यह सुनिश्चित हो कि बच्चों की वैक्सीन कब लगेगी और बच्चों के स्वास्थ्य के साथ किसी तरह का कोई खिलवाड़ न हो।
कई सारे दुनिया के देशों में थर्ड वेव कहर बरपा रही है। हिंदुस्तान के भी कई सारे शहरों में थर्ड वेव की शुरुआत हो चुकी है। UTTAR PRADESH जिस तरह से कोविड टू में अधूरी तैयारी के साथ आया था, कोविड थर्ड में भी सरकार ने कोई तैयारी नहीं की है। स्कूल खोलने का फैसला लिया है, जो कहीं न कहीं से लगता है सरकार का अज्ञानतापूर्वक है।